प्रश्न नौ, चालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या का एक बटा पाँच अंग्रेजी पढ़ना पसंद करते हैं, कुल संख्या का दो बटा पाँच गणित पढ़ना पसंद करते हैं और शेष विद्यार्थी विज्ञान पढ़ना पसंद करते हैं। पहला, कितने विद्यार्थी अंग्रेजी पढ़ना पसंद करते हैं? दूसरा, कितने विद्यार्थी गणित पढ़ना पसंद करते हैं? तीसरा, कुल विद्यार्थियों की संख्या का कितना भाग विज्ञान पढ़ना पसंद करता है? प्रश्न नौ, तो प्रश्न नौ का पहला कह रहा है कितने विद्यार्थी अंग्रेजी पढ़ना पसंद करते हैं? तो देखिए चालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में कुल विद्यार्थियों की संख्या का एक बटा पाँच, तो अंग्रेजी पढ़ना कुछ विद, कुल विद्यार्थियों की संख्या का एक बटा पाँच यानी चालीस का एक बटा पाँच हो जाएगा जो अंग्रेजी पढ़ना पसंद करते हैं। तो चालीस का एक बटा पाँच यानी का मतलब गुना होता है, तो पच्चीस अठी चालीस यानी इसका उत्तर आ जाएगा आठ। देखिए का मतलब क्या होता है गुना, तो पाँच से चालीस आठ बार में कट जाएगा, पच्चीस अठी चालीस यानी आठ आएगा, चालीस का एक बटा पाँच। तो इसको इस तरह भी लिख सकते हैं चालीस गुना एक बटा पाँच, तो पच्चीस अठी चालीस यानी इसका उत्तर कितना आ जाएगा आठ। ठीक है, यानी आठ विद्यार्थी जो है अंग्रेजी पढ़ना पसंद करते हैं। चालीस विद्यार्थियों की कक्षा में आठ विद्यार्थी अंग्रेजी पढ़ना पसंद करते हैं। दूसरा, कितने विद्यार्थी गणित पढ़ना पसंद करते हैं? तो, तो दिया हुआ है कुल संख्या का दो बटा पाँच गणित पढ़ना पसंद करते हैं। तो देखिए कुल संख्या है चालीस, तो चालीस का दो बटा पाँच यानी हो जाएगा चालीस का दो बटा पाँच मतलब हो गया चालीस गुना दो बटा पाँच का मतलब गुना होता है, तो पच्चीस अठी चालीस, तो आठ दूना आठ दूना सोलह, यानी सोलह विद्यार्थी जो है गणित पढ़ना पसंद करते हैं। ठीक है, तो दूसरा का उत्तर भी आ चुका है। तीसरा, कुल विद्यार्थियों की संख्या का कितना भाग विज्ञान पढ़ना पसंद करते हैं? तो देखिए कुल विद्यार्थियों की संख्या है चालीस, कुल विद्यार्थियों की संख्या है चालीस, चालीस में से हम घटा देंगे आठ अंग्रेजी पढ़ना पसंद करता है, चालीस विद्यार्थी में आठ अंग्रेजी पढ़ना पसंद करता है और सोलह गणित पढ़ना पसंद करता है। ठीक है, तो चालीस में से ये दोनों को घटा देंगे जोड़ करके, जो अंग्रेजी पढ़ने वाला है और गणित पढ़ने वाला है। ठीक है, तो अंग्रेजी पढ़ने वाला आठ विद्यार्थी है चालीस विद्यार्थी में और सोलह विद्यार्थी है गणित पढ़ने वाला। ठीक है, तो चालीस में से घटा देंगे तो जो आएगा वह निकल जाएगा कि विज्ञान पढ़ने वाला कितना है। ठीक है, तो देखिए ये हो जाएगा चालीस माइनस सोलह आठ चौबीस, यानी कितना आ गया, दस में से छः गया, दस में से चार गया छः, तीन में से दो गया एक, यानी सोलह विद्यार्थी विज्ञान पढ़ना पसंद करता है। ठीक है, चालीस विद्यार्थी में आठ अंग्रेजी पढ़ना पसंद करता है, सोलह गणित पढ़ना पसंद करता है और सोलह विज्ञान पढ़ना पसंद करता है। ठीक है, तो ये तो आ गया विज्ञान पढ़ने वाला का संख्या। अब कह रहा है यहाँ पे कि कुल विद्यार्थियों की संख्या का कितना भाग, तो देखिए तो इसका उत्तर हो जाएगा, तो सोलह जो है विज्ञान पढ़ना पसंद करता है। अब पूछ रहा है कुल विद्यार्थियों की संख्या का कितना भाग, तो देखिए इसका उत्तर आ जाएगा, तो इसका उत्तर हम लिख लेंगे इस तरह से, उत्तर हो जाएगा सोलह बटा चालीस, यानी सोलह विद्यार्थी विज्ञान पढ़ना पसंद करता है, ठीक है, और कुल विद्यार्थी है चालीस, तो कितना भाग हुआ, सोलह बटा चालीस भाग हुआ, यानी कुल विद्यार्थियों की संख्या का सोलह बटा चालीस भाग विज्ञान पढ़ना पसंद करता है। अब सोलह बटा चालीस, तो देखिए ये कट रहा है, किससे कट रहा है, तो चार से, नहीं आठ से कट, चार से भी तो कट ही रहा है, लेकिन आठ से भी दोनों कट रहा है, तो जो सबसे बड़ा संख्या दोनों को काट रहा है वो आठ है, तो आठ से ही काट देंगे, क्योंकि चार से काटेंगे तो दो बार काटना होगा। ठीक है, चार से भी काट सकते हैं आप, दो से भी काट सकते हैं, दो से भी दोनों कट रहा है, तो जितना छोटा संख्या से काटेंगे उतना ही ज़्यादा बार काटना होगा, इसलिए बड़ा संख्या से आठ से देखिए कट रहा है, आठ दूना सोलह, आठ बचे चालीस, यानी कितना हो गया दो बटा पाँच, यानी दो बटा पाँच भाग जो है कुल संख्या का दो बटा पाँच भाग विज्ञान पढ़ना पसंद करता है। तो ये हो जाएगा इसका उत्तर तीसरा का। तो देखिए पहला का उत्तर हो गया आठ, दूसरा का उत्तर हो गया सोलह और तीसरा का उत्तर हो गया दो बटा पाँच। तो जब भी भाग पूछे कुल का, तो कुल को नीचे रखना है बटा में, और जो जिसका पूछ रहा है उसको ऊपर रखना है। ठीक है, यानी अंश में रहेगा जिसका पूछ रहा है और कुल रहेगा नीचे यानी हर में। तो सोलह बटा चालीस यानी दो बटा पाँच इसका उत्तर होगा। तो इस तरह प्रश्न नौ हल कर लेंगे।